ओम नमः शिवाय, जय शंकर दोस्तों। आज मैं शीघ्र फल देने वाले कौन से भगवान हैं, इनके बारे में आपको बताने जा रही हूँ। अगर आपको आपकी परेशानियों से छुटकारा चाहिए, तुरंत छुटकारा चाहिए, ठीक है? अगर आप कुछ भी करके, बहुत प्रयास करके, ये उपाय, वो उपाय, साधना करके भी अगर जो परिस्थिति है जिससे आप छूटना चाहते हैं, उससे बाहर नहीं निकल रहे हैं, तो मैं आपको एक बहुत ही प्रभावशाली उपाय बताने जा रही हूँ। उपाय ये है, देखिए कलयुग में आप कौन से भी भगवान का कीजिए, अगर आपने अनुष्ठान नहीं किया है, अगर आप तपश्चर्या नहीं कर रहे हैं, तो वो इतने आसानी से आपको मदद के लिए नहीं दौड़ेंगे। हाँ, लेकिन एक भगवान जो है वो तुरंत मदद कर देते हैं, वो तुरंत आ जाते हैं। आपको, आपने अगर आवाज़ दी तो वो तुरंत आ जाते हैं। वो भगवान जो है वो है दत्तात्रेय भगवान। अब आप दत्तात्रेय भगवान को स्मरण कीजिए या उनको पुकारिए या उनके जो अवतार होके गए हैं, जैसे श्रीपाद श्री वल्लभ, श्री स्वामी समर्थ महाराज, माणिक प्रभु, चीले महाराज, शंकर बाबा महाराज, ठीक है। अगर उनमें से उनके अंश, उनके जो अवतार है दत्ता दत्त महाराज के, उनको भी अगर आप पुकारोगे तो वो शीघ्र आते हैं। उनको क्या बोलते हैं? स्मरणगामी, मतलब स्मरण करते ही दौड़ के मदद के लिए आने वाले जो होते हैं उनको स्मरणगामी बोलते हैं। वो हवा से भी हल्के होते हैं, ठीक है। तो आपने क्या करना है, उनका बीज मंत्र का अनुष्ठान करना है, या आप संकल्प लीजिए, आपके दाहिने हाथ में पानी लीजिए और दत्त भगवान को पुकारिए और उनको बोलिए कि मुझे ये ये परेशानी है, ये संकट से मैं छुटकारा चाहता हूँ, चाहती हूँ, तो मैं ये तीन दिन या सात दिन या इक्कीस दिन अगर आप करोगे तो और ज़्यादा अच्छा रहता है। तो इक्कीस दिन का मैं आपके बीज मंत्र का जाप करूँगा या करूँगी, तो आप मुझे तुरंत फल दे दीजिए और ये परेशानी से मेरा, मुझे छुटकारा दीजिए। फिर वो संकल्प बोलने का बहुत लंबा तरीका होता है, आपका गोत्र बोलना पड़ता है, ठीक है। वो संस्कृत में अगर कहीं मिल जाए तो आप बोलिए, अगर नहीं मिल जाए तो सीधा सीधा आप, आप अपने ही जैसे मैंने अभी बोला वैसे बोल के आप संकल्प छोड़ सकते हैं कि मैं ये ये हूँ, ये ये मेरा नाम है, अमुक अमुक मेरा नाम है और ये कारण से मैं संकल्प छोड़ रही हूँ, छोड़ रहा हूँ और वो पानी आप ज़मीन पर बहा दीजिए, ठीक है। तो सुनिए दत्तात्रेय का मंत्र क्या है, बीज मंत्र। बहुत ही पावरफुल मंत्र है दोस्तों, बहुत ही। अगर आप पूरे श्रद्धा भाव से, दिल से इस मंत्र का जाप करोगे, लेकिन सुनिए, एक आसन और एक समय, इसका अगर आप पालन करोगे तो मिराकल्स होना चालू हो जाएंगे, ठीक है। फिर भी अगर नहीं मिलता आपको एक ही समय, लेकिन आसन तो आपने आप ही का यूज़ करना है, ये तो शर्त होती ही होती है, ठीक है। कौन सी भी साधना आप करते रहोगे तो आपको आसन आप ही का यूज़ करना है, ऐसे नहीं आपने किसी और को दे दिया, किसी और का आपने यूज़ किया, ठीक है। सुनिए दत्तात्रेय का बीज मंत्र, ध्यान से सुनिए, लिख के लीजिए। और ओम द्राम दत्तात्रेयाय द्राम नमः। ओम द्राम दत्तात्रेयाय द्राम नमः। ओम द्राम दत्तात्रेयाय द्राम नमः। ये द्राम जो है वो दत्त महाराज का बीज मंत्र है। ये जो बीज मंत्र है ये हवा में ऐसे ही घूमते रहते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, आप जब किसी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का बीज मंत्र उच्चारण करोगे तो वो जिन जो दैवत उनका अधिपति है वो तुरंत तुरंत आपके पास खींचा जाता है कि कौन मुझे पुकार रहा है, ठीक है। और फिर क्या है, मेरे बच्चे की परेशानी है, ऐसा करके वो सॉल्यूशन देते हैं। हाँ, लेकिन बाकी के देवी देवताओं का तो मुझे पता नहीं, लेकिन दत्त महाराज जो है वो स्मर्तृगामी है, वो स्मरणगामी है, स्मरण करते ही आने वाले। तो ये बीज मंत्र उनका है, ये आप इसका जाप कीजिए इक्कीस दिन, जैसे मैंने प्रोसीजर बोला वैसे, और आपकी परेशानी से छुटकारा दी तुरंत हो जाएगा, ठीक है। मुझे कमेंट करके बोल दीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.